देश में लोगसभा चुनाफ की लहर चल रही है। प्यूश गोयल अपनी पतनी सीमा गोयल के साथ मंदिर पहुचे। उनके वहाँ पहुचते ही उनके समर्थकों का जमावडा लग गया। भारी संक्या में लोग प्यूश गोयल का स्वागत करने वहाँ पहुचे। धोल नगाडों के साथ और मंदिर में प्रवेश करने से पह उच्सा देखने को मिला। लोगों ने प्यूश कोयल को माल्यार पढ़कर अपने सने और सम्मान के दोर से बान दिया। वहीं जुनता से मिल रहे प्यार और समर्थन पर प्यूश कोयल ने कहा कि मैंने पहले ऐसा एतिहासिक रोडशो कभी नहीं देखा। आ रही थी और कारिकर्टाओं का उत्सा हमने तो एक गंटा सवा गंटे का रोडशो छोटा साही रखा था लिखिन इतना प्यार था के लगबग एक गंटा हम शुरू नहीं कर पाए बुरिवली से क्यूंकि कारिकर्टा इतने जुड़ते जा रहे थे जंता इतनी ज्यादा ज इतना प्यार इतना स्ने इतना अभिनंदन और इतना अशिरवाद जो यहां की चंता का मिला है मैं उत्तर मुंबई के सभी रहवासियों का सदेव कृते के रहूंगा और वर्चों वर्चों तक यहां पे सेवा खारे करूंगा मुझे लगता है कि शुरूआत भी अच्छी ह हुई है हमने कली जो मेरी पहला वादा था उत्तर मुंबई को कि यहां पे एक बल्टी स्पेशालिटी अस्पताल बनना चाहिए जो लोगों को दूर ना जाना पड़े मेडिकल एमेजेंसी में कली एक चैरिटेबल ट्रस्ट ने खोशना कर दिये 400 बैट का अस्पताल का काम शुरू किया है और उसको बढ़ा कर अब वो हजार बैट का अस्पताल बूरिवली में मागाता ने मेट्रो स्टेशन के बाहर बनाने की कमिंट्मेंट कल दमानी पाउंडेशन ने दिये मैं समझता हूं उत्तर मुंबई में मेरा अगमन एक हजार बैट का अस्पताल जो मु मुंबई के सिवा करेंगे तो शुरुवात अच्छी हुई है गोरही में भी एक नर्सिंग हों का काम एक बैंगलोर की मित्र ने CSR में ठेक अप कर लिया उसकी टीम भी आखे गोरही देख चुकी है उन्होंने जगाका और वहां की जरूरतों का असेस्मेंट कर लिया है और मुझा लगता है वो भी जल्द काम शुरू हो जाएगा तो दो बड़े वादे पूरे करके उसके बाद में आज नॉमिनेशन पॉम बरने जाए अब वो उनकी मजबूरी है प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के सामने वैसे भी उमिद्वार देना कटिंग काम है और मोधी जी की आज जो लोगप्रियता है मोधी जी के प्रदान करते जा रहे हैं अभी तक हमें ये भी स्पश्ट नहीं है कि कौन लड़ेगा या कौन सी पाटी लड़ेगी मेरा तो ओपन इंविटेशन है मैं तो स्वागत करूँगा कि राहूल गांदी जी उत्तर भूबेई में आए मुझे लगते है जनता का उत्सा और बढ़ जाएगा कि मुझे और बड़े मार्जिन से जिताएं यहां से जबीच मंदिर पहुचे उनके समर्थकों ने उनके साथ फोटो भी खिचवाई और प्यूट